हर मुसीबत से बेखबर वो तो खेल रहा था लेकिन उसे ये नहीं पता था कि आज उसका खेलने का आखरी दिन है क्योंकि कोई ऐसा है जिसको उसका वहाँ पर होना पसंद नहीं आया फिर उस शक्स ने हैवणियत की ऐसी हदें पार की कि देखने वालों को किसी वहची जानवर की करतूश समझ आई लेकिन पुलिस की तफ्तीश ने अपराधी को बेरकाप कर दिया 13 साल का दीपक उस दिन खेल में अतना मशगूल था कि उसे ये नहीं पता चला कि वो किसी के निजी पलों की तरफ बढ़ रहा है दीपक इस बास से भी बेखबर था कि उसके ये बढ़ते कदम उसकी जंदगी पर भी भारी पढ़ सकते है हर मुसीबस से बेखबर वो तो केवल खेतों में रोज की तरह खेल रहा था लेकिन अगली सुबह उसकी लाश ने सभी को हैरान कर दिया लाश की हालत ऐसी थी कि किसी वहशी जानवर ने उसकी लाश को आदे से ज़ाद अपना निवाला बना लिया हो लेकिन तस्वीरों में जो दिख रहा था असल में वो था नहीं आठ तारिक को सुबह करीब साड़े दस में ये पुलिस को सुचना मिली थी कि गहलना गाओं में एक बच्चे की डैट गोडी मिली है जो काफी बुरी तरह से स्चित विच्चिप थी जिसमें वहाँ गाओं वालों ने तो ये बताया कि हो सकता है कोई जंगली जानवर वगेरा खा गया हो लेकिन जो पुलिस मौके पर पहुँची थी हमारे इंस्पेक्टर साहब और अन्ने लोग उन्हें संदे हुआ इसका तदकाल पी-म कराया गया पी-म में इंसाइज मूंड आई पुलिस द्वारा इसका तर्मीम किया गया तता इस जानने का प्रियास किया गया कि आगी ये घटना किसने कारित की घरवालों का बेटे की मौत पर रोरो कर बुरा हाल था गाओं वाले उसकी मौत को किसी वहशी जानवर की हरकस समझ रहे थे लेकिन अपराज को हर हालातों में परखने में माहिरी उपे पुलिस ने पहचान लिया था कि जो दिख रहा है वैसा बिल्कुल नहीं है पुलिस ने लाश को पोश्माडम के लिए भेजा तो रिपोर्ट चौकाने वाली आई रिपोर्ट आने के बाद वारदात को हत्या में तर्मीम किया गया इसके बाद जांच में जोटी पुलिस की तफ्तीश जैसे जैसे आगे बढ़ी और भी हरानी भरी सचाई सामने आई दीपक की हत्या उसी गाओं में रहने वाले गौरव नाम के युवक्त ने की थी लेकिन पुलिस के पास अभी हत्या की वज़्य तलाशना बाकी था पुलिस ने गौरव को गिरफ्त में लेने के बाद जब उससे पुस्ताश शुरू की तो और भी हरानी वाली सचाई सामने आई पुलिस को गौरव ने बताया कि जिस वक्त दीपक खेतों में खेल रहा था उस वक्त वो अपनी चाची के साथ आपती जनक हालत में था गौरव और उसकी चाची की कर्तूतों को दीपक ने देख लिया था इसके बाद गौरव न दीपक को रोकने की कोशिश की लेकिन दीपक गाउं की तरब भागा गौरव को डर लगने लगा था कि वो गाउं में जाकर सभी को सब कुछ बता देगा इसके बाद गौरव ने वहां रखे फावड़े से दीपक परताबर तोड कई बार किये और उसकी हत्या कर दी गौरव से जब पूश्ताच की गई तो बड़े चोकाने वाले तथे सामने आए गौरव किसी के साथ खेथ में कंप्रुमाइजिंग स्थिती में इसने देख लिया था उसकी बदनामी से बचने के लिए गौरव ने अपनी की उसे ये गाउं में जाकर ना कह दे तो इससे वहाँ जो गौरव के पास खेज में फावड़ा था उसी से इसे काट दिया था जिससे इसकी मिर्ति हुई थी पुलिस के लिए ये केस से बिलकुल प्लाइन था लेकिन स्थानी पुलिस की होश्यारी से ऐसी वारदात सामने आई जिसके बारे में लोग पहले से ही मन बना चुके थे कि वो एक हाथसा है जिससे किसी जानवर ने अंजाम दिया है लेकिन लोगों को ये नहीं पता था कि उनी के गाउं के एक व्यक्ति ने अपनी गंदी कर्थूतों को छेपाने के लिए जानवर बन कर कतल की वारदात को अंजाम दिया है मुजब पनगर से आशुतोश मिश्रा नाशनल बॉय समाज को सिक्षित करना और एक सब भी समाज की कलपना ही उसका उद्देश था वो लोगों को सिक्षित करता था लेकिन उसकी सिक्षा और बेमिसाल वेभार उसके अपनों की दिलों में ही चुपता था फिर एक दिन एक खौफनाक वारदात ने सब कुछ बदल कर रख दिया उसका उद्देश उसकी जिन्दगी के साथ खत्म हो गया आपनों की नफरत ने उससे जिन्दगी की सांसे छिन ले ये लाश अगर बोल पाती तो प्रदेश में बेखौफ होते बदमाशों की दैशत को बया कर देती ये लाश अगर कुछ बोल पाती तो शायद अपने कातिलों का जिक्र भी कर देती लेकिन अफसोस कि लाश तो लाश होती है लेकिन ये लाश प्रदेश में बेलगाम होते अपराध को वया करने केने काफी है क्योंकि बेलगाम अपराधियों ने एक जिंदगी को लाश में पदल दिया प्रदेश में नहीं रुक रही वार्दा थे बेखौप बदमाशों ने किया कत्व शिक्षक की गोली मार कर हत्या सरे आम तावर तोड मारी गोलिया प्रदेश के बत्तर हालातों को दिखाती ये तस्वीरे इटावासले के जस्वंतिनगर इलाके से सामने आई है यहां के नैशनल हाईवे पर दोपहर के वक्त तीन बाइक सवारों ने जूनियर हाई स्कूल के संकुट प्रभारी की दिन दहाडे गोली मार कर हत्या कर दी वार्दात की सुचना पूरे इलाके में आग की तरव फैल गई मौके पर पहुची पुलिस ने शिनाक्त कराई तो मितक की पैचान मुकेश श्यादव के रूप में हुई पुलिस के सुचना के बाद मौके पर पहुचे परिजनों के अनुसार मुकेश सुबह निमंत्रन पर गए हुए थे घर वापस लोटते वक्त रात में तीन बाइक सवारों ने उनको घेर कर हत्या करते मौके पर मौजूद पुलिस अधिकारियों ने लाश को पोसमाटम के लिए भिजवाने के बाद मामले की तप्तिश की तो कतले के पीशे की वजए जमीन का विबाद निकल कर सामने आया पुलिस के मुताबिक मुकेश के चाचा ने अपना पैटर्क मकान उनके नाम कर दिया था इस बाद से चाचा का बेटा मुकेश से रंजिफ मानने लगा था दोबहर के वक्त जब मुकेश निमंटर से लौट रहा था तो उसके चचेरे भाई ने ही अपने दो साथियों के साथ मिलकर गतल की वारदात को अंजाम दे दिया पुलिस ने पिरित परिवार के तहरीर के आधार पर आरोपी चचेरे भाई और उसके साथियों के खिलाब के दर्श कर लिया है अब पुलिस वारदात के भाद से फरार तीनों आरोपियों की तलाश कर रही है वारदात के पीछे की वज़े से एक बार फिर साबित हुआ है कि जमीन जायदात का विवाद हमेशा खौफनाख अंजाम के साथ ही खत्म होता है चचेरे भाई ने जिस जमीन के लिए अपने ही भाई के गतल की वारदात को अंजाम दिया उससे न केवल रिष्टे कलंकित हुए हैं बलकि उससे समाज भी शर्मिन्दा हुआ है इटावत नेशनल वोईस के लिए रोहित सिंक रिपोर्ट झाल